Hello friend, welcome to stock market Yaari. दोस्तों, आज है 17 अक्टूबर 2024। आज की दिन IT sector की दिग्गज कंपनी infosys के क्वार्टर टू 2025 के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं। अब ये रिजल्ट कैसे रहे, क्या इस रिजल्ट का कल के मार्केट सेशन में किस तरीके से इस स्टॉक पर असर होगा, ये हम इस वीडियो में समझने वाले। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स कीजिए। सबसे पहले हम जानते हैं कि, अ, रिजल्ट किस तरीके से रहा, वो हम सबसे समझते हैं। 2025 की दूसरी तिमाही जुलाई सितंबर के लिए तिमाही नतीजे का ऐलान कर दिया है। कंपनी ने बाजार बंद होते ही स्टॉक एक्सचेंज पर अपनी एग्रीस पोस्ट की कंपनी की आय पिछली तिमाही के मुकाबले बढ़कर आई है। infosys का कंसोलिडेटेड मुनाफा, कंसोलिडेटेड जो प्रॉफिट है वो 6,500 करोड़ रुपए रहा है। इसका अनुमान 6,720 करोड़ रुपए था, लेकिन अनुमान से थोड़ा कम हमें infosys का नेट प्रॉफिट जो कंसोलिडेटेड प्रॉफिट है वो निकल के आ रहा है। यह था पिछले तिमाही में ये कंसो मुनाफा छह हजार तीन सौ अड़सठ, छह हजार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए था, यानी कि थोड़ा सा बढ़ के आया है। ये यहाँ पे टिक करता हूं मैं रहा था। ती, यानी तिमाही दर तिमाही ये बढ़ोतरी हुई है। यही वही कंपनी की कंसो आय चालीस हजार नौ सौ छियासी करोड़ रुपए रही है। इसके चालीस हजार आठ सौ पचासी करोड़ रुपए रहने का अनुमान था, जो कि आय थोड़ी सी चालीस हजार नौ सौ छियासी करोड़ रुपए है और आय, अ, इसका अनुमान लगाया था चालीस हजार आठ सौ पचासी, यानी कि आय भी थोड़ी सी बढ़कर आई है, रहने का अनुमान था, यानी ये अनुमान से थोड़ा बढ़कर आया है। स्टॉक का अगर मौजूदा भाव अगर देखें तो उन्नीस सौ अड़सठ रुपए ये यहाँ पर दे दिया है। कल हमें इस स्टॉक में हल्का फुल्का थोड़ी सी मूवमेंट हमें देखने को मिलेंगी, लेकिन कल ये स्टॉक में हमें थोड़ी सी ऊपरी स्तर से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। यही, अ, इसी के ही इसमें कंपनी ने डिविडेंड ऐलान किया है, जो कि जो शेयर होल्डर है उनके लिए गुड न्यूज है कि कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए, अ, इक्कीस रुपए प्रति शेयर का डिविडेंड का भी ऐलान किया है। इक्कीस रुपए प्रति शेयर का ऐलान किया है और ये आपको आने वाले वक्त में आपका अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थी infosys की क्वार्टर टू 2025 की, अ, रिजल्ट छोटा सा एक, अ, आपको मैंने पेश किया है। और ऐसे ही स्टॉक से रिलेटेड अपडेट, न्यूज और अलर्ट के लिए चैनल यानी कि Stock Market Yaari को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जैसे कि मैं आपको हर एक अपडेट आपके साथ शेयर करने में आपकी सहायता करूं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Good bye.